अगर दोस्तों मैं आपसे पूछूं कि Real Cricket 22 गेम आपको कैसा लगता है,
मैं नहीं बताऊंगा।
तो आप लोग बोलोगे भाई ये बहुत अच्छा लगता है। एंड डब्ल्यू सी सी टू से या डब्ल्यू सी सी थ्री से यार तो बेस्ट ही है ना वो।
ये बड़ी अच्छी बात कही।
लेकिन guys W C C two and W C C three में तो CAREER MODE मिलता है कि Real Cricket 22 में CAREER MODE मिलता है।
चुप हो जा सातवीं फेल।
तो गाइस काफ़ी सारे Real Cricket के फैंस यार यहाँ पे नाराज़ हो जाते हैं क्योंकि यार उनके अंदर CAREER MODE हमको देखने को नहीं मिलता है। अब दोस्तों Real Cricket 22 का नाम रियल क्रिकेट है तो भी गाइस उसके अंदर हमको CAREER MODE नहीं देखने को मिल रहा है, तो यार बहुत हमको बुरा लगता है यार। इस टाइम पे डब्ल्यू सी सी थ्री जो है यहाँ पे बाजी मार जाता है CAREER MODE को लेकर। अब दोस्तों Real Cricket 22 गेम में आखिरकार CAREER MODE हमें कब तक देखने को मिलेगा, क्या दोस्तों मिलेगा या भी या नहीं देखने को मिलेगा, या फिर मतलब क्या होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में आपको सब कुछ बताता हूँ। CAREER MODE आएगा नहीं आएगा तो कब नहीं आएगा, एंड आएगा तो आखिर कब तक आएगा, तो सब कुछ आज की इस वीडियो में आपसे को बताने वाला हूँ फुल डिटेल के साथ। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखना, बाकी वीडियो पे नए हो तो लाइक एंड चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं Real Cricket 22 के अंदर हमको CAREER MODE ना मिलने की सिर्फ और सिर्फ एक ही वजह है। Real Cricket 22 के ऊपर अभी सबसे ज़्यादा रियल क्रिकेट कंपनी काम कर रही है, कंपनी सबसे ज़्यादा फोकस कर रही है अपने गेम को, गेम प्ले को इंप्रूवमेंट करने में। हालांकि डब्ल्यू सी सी थ्री में इसका अपोजिट हो रहा है, मतलब डब्ल्यू सी सी थ्री में फीचर्स भरे जा रहे हैं वो लोग, एंड वो लोग अपने गेम प्ले पर सुधार नहीं कर रहे हैं। लेकिन रियल क्रिकेट सबसे पहले अपने गेम प्ले को सुधार रहा है, क्योंकि गेम प्ले जब आपको एकदम रियल वाला फील मिलेगा ना, तब आप यार मतलब CAREER MODE खेलोगे तो यार आपको कितना मज़ा आएगा, आप खुद ही सोच के देखो। मतलब यार आपको हर एक बैटिंग शॉट देखने को मिलेगा, हर एक फेवरेट खिलाड़ी का, मतलब जो भी आपका फेवरेट खिलाड़ी हो, विराट कोहली का कवर ड्राइव, एम एस धोनी का हेलीकॉप्टर शॉट, मतलब सब खिलाड़ी का एकदम रियल रियल शॉट देखने को मिले, सबका रियल बॉलिंग एक्शन देखने को मिले, एकदम स्मूथ गेम प्ले देखने को मिले, एकदम रियलिस्टिक, मतलब पूरा पूरा मतलब एकदम रियल लगे, तब यार आपको CAREER MODE खेलने में मज़ा आए। तब यार कैसा लगेगा आपको CAREER MODE खेलने में, तब यार खुद मतलब एकदम जस्ट इमेजिन करके देखो आप लोग, तो मतलब आपको अच्छा लगेगा ना। एंड अगर आपको ऐसे ही गेम प्ले में दे दिया जाए जैसे कार्टून टाइप गेम प्ले में ही, तो आपको क्या मज़ा आएगा CAREER MODE खेलने में, मतलब आपको लगेगा ही नहीं कि यार ये CAREER MODE है कि नहीं। तो बस यही रियल क्रिकेट अभी कंपनी कर रही है, अपने गेम प्ले में इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट ला रही है कि आप अगर जब CAREER MODE जब लाएगी और तब लाएगी, लेकिन जब भी CAREER MODE लाएगी तो यार आपको एकदम रियल फील लगेगा, जैसे मानो आप ही अपना खुद का कैरियर खेल रहे हो। तो यार इसलिए गाइज Real Cricket 22 अभी तक CAREER MODE नहीं ला रही है। एंड जब तक वो अपने गेम प्ले को एंड अच्छे से मतलब सारे के सारे बैटिंग शॉट्स एंड अच्छे से डेवलपमेंट नहीं कर लेते तब तक CAREER MODE नहीं लाएगी। एंड गाइज उन्होंने एक वीडियो में खुद ही बोला था कि वो CAREER MODE लाएंगे, लेकिन अभी नहीं, 8 से 9 मंथ बाद लेकर आएंगे। तो गाइज अभी ऑलरेडी 3 से 4 मंथ हो गया है, शायद हम लोगों को आ, हो सकता है कि अगले साल 2024 में CAREER MODE देखने को मिल सकता है, या फिर न्यू गेम के साथ वो लोग बोल सकते हैं Real Cricket 2024 या फिर Real Cricket 24 के साथ हम लोगों को देखने को मिल सकता है। वैसे मुझे नहीं पता, लेकिन आपको 2024 में आपको फाइनली CAREER MODE देखने को मिलने वाला है, इतना मैं आपको बता देता हूँ।
तो गाइज CAREER MODE हमको देखने को मिलेगा, लेकिन अभी नहीं। अभी आप लोग गेम प्ले को एंजॉय करो, क्योंकि अभी जब तक गेम प्ले अच्छा नहीं लगेगा, आप लोग मतलब खुद फीडबैक देना आप कंपनी को, मतलब आप लोग बोल सकते हो कंपनी को यार इसके अंदर ये सही नहीं है। बस आप लोग ये मत बोलो कि CAREER MODE नहीं है। एंड बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो रियलिस्टिक नहीं है, जैसा कि मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिखा दिया अपने स्क्रीन पर, एक भाई ने मेरे वीडियो में कमेंट किया था कुछ इस टाइप का, तो वो स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये सारे फीचर्स भी अभी इसके अंदर आना बाकी हैं। तो गाइज बिल्कुल रियल हो जाएगा ना, तब आपको CAREER MODE खेलना, तब यार आपको बताना कौन सा बेस्ट CAREER MODE है। तो क्रिकेट 22 भी इसके अंदर आपको फेल नजर आने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब, होपफुली कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा, एंड चैनल को सब्सक्राइब कर।